हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आप सभी को भारती के चैनल पे स्वागत है। तो पिछले video mein आपने इस ब्लाउज की कटिंग देखे थे फ्रेंड, आज इसकी सिलाई देखेगा। तो ये देखिए फ्रेंड, आपको जो ये पार्ट और ये कटिंग की हुई जो जो कि दिखा दिए थे, आज इसका सिलाई करेंगे। वो सेंटर बाय सेंटर कैसे करते हैं और साथ ही कैसे इधर उधर नहीं होगी, जिसके कारण से ब्लाउज पूरा परफेक्ट और फिटिंग के साथ बनेगी। तो इसका सिलाई भी देखना बहुत ज़रूरी है, एक एक चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना फ्रेंड। तो इसमें देखिए हम कैसे सेट करते हैं सेंटर बाय सेंटर और कैसे इसका चार ट्रक्स लेते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिए। तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हमने जो है इसके नीचे से जो है एक जो है टक्स लेंगे, जो कि साढ़े तीन इंच पे ले रहे हैं। तो आपकी अपनी ये साइज के अनुसार चेंज होती है, तो इससे कम की साइज रहती है। अड़तीस के चूँकि ब्लाउज है तो साढ़े तीन इंच लिए। तो देखिए फ्रेंड, इसका जो है लंबाई जो है हम ढाई इंच ले रहे हैं और देख रहे हैं ये इसका लंबाई भी फ्रेंड हम ढाई इंच लिए और इसका जो है इसको पूरा है साइड से हाफ हाफ इंच लेंगे और उसको मिला देंगे। तो ये मेरी नीचे की टक्स, तो ये टक्स भी थोड़ा आप ज़्यादा ले सकते हैं, जितनी जो आपकी पफ जो है बनाने की है। अगर थोड़ी ज़्यादा पसंद करते हैं तो ज़्यादा भी ले सकते हैं, तो ये आप अपने अनुसार ले सकते हैं। इसमें हाफ इंच इधर हाफ इंच उधर लिए सेंटर से। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे भी जो हम जहाँ पे गला है वहाँ से भी ढाई इंच लिए हैं और वहाँ पे एक निशान लगाए हैं। देखिए ये भी लग गई और यहाँ से इसकी जो लंबाई है इधर से ये भी ढाई इंच लिए हैं। तो ये एक एक चीज़ जो है एकदम पूरी तरीका से लीजिएगा तो बराबर रहेगी और सही से लीजिएगा तो एकदम ब्लाउज परफेक्ट बनेगी। तो देखिए फ्रेंड, वहीं से अब हम यहाँ से दो इंच लेंगे। तो ये दो इंच सभी गोलाई चारों टक्स का ये जो देख रहे हैं ये गोलाई चारों होनी चाहिए, तभी ये एक रंग रहेगी तो गोलाई सेम बने। तो ये भी गोलाई हम पिछले वीडियो डाले हुए हैं, कैसे लेते हैं, कम साइज में ज़्यादा कैसे लेते हैं, ज़्यादा साइज में कैसे लेते हैं, तो गोलाई डालने का भी वीडियो हम फ्रेंड दिए हुए हैं। तो जिनको समझ में ना आए तो पिछले वीडियो जाकर देख सकते हैं जो किस साइज में कैसे गोलाई लेते हैं, तो ये भी, भी बता दिए हुए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, ये जो है मेरी जो गोलाई सभी जगह से दो दो इंच हो गई और ये बन गई। तो ये सेम चीज़ हमको दूसरे तरफ लाना है, तो इसके लिए क्या करेंगे फ्रेंड, देखिए तो ऐसे करेंगे तो ये निशान सही से नहीं आएगी, तो इसको पूरा गहरा कर लेंगे, गहरा कर देंगे तभी दूसरे तरफ से ये सेम टू सेम निशान आएगी। तो इसको क्या करते हैं, पहले बहुत अच्छा से एकदम पूरा जो है गाढ़ा कर दिए तो ये अब जो है दूसरी तरफ लग जाएगी। तो आप देखिए इसमें ये नहीं है, उधर एकदम हल्का हाथ से उल्टाएंगे और ऊपर में शोल्डर के पास पूरा सही ढंग से बैठाएँगे ताकि कपड़ा एकदम हल्का से करेंगे, अभी बैठने नहीं देंगे कपड़ा को। और देखिए पूरा मिलाएँगे शोल्डर को एक तरफ से और नीचे भी अभी हल्का हाथ से किया। अब जैसे ही बैठ जाएगी पूरे बराबर तो इसको क्या करेंगे, अभी मिला लिए हम हल्का हाथ से, अब थपथपा देंगे जिससे कि ये जो निशान है वही निशान दूसरे साइज भी सेम हो जाएगी। तो कोई से जितनी भी निशान मेरी रहेगी वो बराबर रहेगी और पूरी ही सही ढंग से ये बनेगी टक्स। तो ये देखिए फ्रेंड ये निशान आ गई। तो इसको अगर हम गहरा नहीं करते वैसे उल्टा था तो ये पूरी नहीं आती, इसीलिए इसको पूरा किया। अब इसको थोड़ा कर लेते ताकि पूरा क्लियर से दिखाई देती। ये भी आ गई, सेम निशान आ गई। तो ये मेरी बेल्ट वाली ब्लाउज के ऊपर की टक्स लेने की, अब सिर्फ इस पर सिलाई करनी है। तो ये देखिए फ्रेंड हो गई। तो आप शुरू करते हैं। पहली बार ये किए, जहाँ पे जो जैसे निशान है वहाँ से सिलाई हम करेंगे। सबसे पहले ऊपर वाला लिए और ढाई ढाई इंच पे जो ये लगी हुई थी इसको हम पकड़ के वहाँ से लेके उस साइड से लेके इस साइड तक सिलाई हो गई। तो ये मेरी एक टक्स हो गई। अब देखिए ये दूसरी को करेंगे। तो फ्रेंड एक एक चीज़ ध्यान से देखिए और समझिए, क्योंकि कटिंग के बाद सिलाई भी सही से होनी बहुत ज़रूरी है। तो देखिए फ्रेंड ये भी वही करेंगे, जहाँ पे हम निशान दिए हैं वहाँ से और नीचे तक जो है सिलाई कर देंगे। तो सिलाई पे भी पूरा ध्यान, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी ब्लाउज होती जो है थोड़ा सा उसमें इधर उधर करिएगा तो कहीं कपड़ा जो ज़्यादा कम हो जाती तो उसे बढ़ जाती है, घट जाती है, फैल बन जाती है, फिर वो ब्लाउज सही ढंग से नहीं बनती है। फिर यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ भी जहाँ जहाँ निशान है फ्रेंड सभी को पकड़ के हम एकदम हल्का सा दो सूता ज़्यादा लेके सिर्फ जो है एक टक्स जो नीचे वाली पड़ी थी वही हाफ हाफ इंच दोनों साइड, बाकी टक्स जो है थोड़ा थोड़ा करके लेंगे। तो ये दो दो सूता ज़्यादा करके पकड़ के और सभी जो है टक्स को सिलाई कर लिए। सिलाई के इसकी गोलाई चारों तरफ से दो दो इंच है, तो ये भी आप अपने साइज के अनुसार छोटी साइज में से कम भी लेंगे, जैसे तीस अट्ठाईस इस सब ये हुई। उसके बाद जा कर के आप चालीस बयालीस इसमें इससे बढ़ा भी ढाई इंच पे भी, तो ये गोलाई उस अनुसार लीजिएगा आप। तो आप बाकी वीडियो हम डाले हुए हैं फ्रेंड, अगर समझ में आए तो वो वीडियो नहीं आवे तो जा कर के देखिए, उसमें क्लियर बताए हैं। तो इस तरह से फ्रेंड जितनी भी है चारों तरफ से ये उस दूसरी तरफ भी हम सिलाई कर लिए। तो देखिए फ्रेंड सभी सिलाई मेरी टक्स की हो गई है। तो अब इस पे जो है फ्रेंड सेंटर बाय सेंटर जो है, जहाँ पे सेंटर है इसके बीच की, वहाँ पे ही बेल्ट सेट करनी है। तो ये कैसे होगी, तो यही ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेल्ट वाली ब्लाउज की। अगर इस पे आप ध्यान सही से दीजिएगा और सेट करिएगा तो आपकी बेल्ट वाली ब्लाउज बिल्कुल परफेक्ट होती है। ये देखिए फ्रेंड ये जो है नो की टाइप से निकली हुई, जहाँ से कट हुई है बेल्ट की, वहीं से हम कैसे बैठाएंगे। तो ये देखिए ये यहाँ पे एक से निशान दिए हैं और यहीं जहाँ पे से ये कट हुई वहाँ पे निशान दिए। तो ये जो है ये दोनों निशान एक दूसरे के ऊपर बैठ जाना चाहिए। जैसे ये बैठ जाएगी तो ये बेल्ट एकदम परफेक्ट तरीके से अपने आप बैठ जाएगी। तो देखिए इसको बना बैठाने का tric भी है। तो ये देखिए फ्रेंड, ये दोनों निशान को आप कट भी ले सकते हैं यहाँ। तो दोनों निशान को आपस में पकड़ लिए और इसको देखिए यहाँ से पकड़े और हाथ से ऐसे मिला करके पूरा देख ले, क्योंकि ऊपर वाले पार्ट में चुन्नटें पड़ी है, नीचे के साइज में हाफ हाफ इसलिए तो ये छोटा पड़ गई और नीचे की बेल्ट बड़ी हो गई। तो जहाँ पे गई वहाँ से हम सिलाई शुरू किए। तो वो एक्स्ट्रा बेल्ट जब भी आप करिएगा तो बेल्ट ज़्यादा हो ही जाएगी, तो बेल्ट को बाकी छटाई कर देंगे, बाकी हम बैठा बैठा के सिलाई कर देंगे। सिर्फ फ्रेंड ये जो है आप सिर्फ ये ध्यान दीजिएगा, वो जो सेंटर है तो सेंटर में सेंटर मिल के सिलाई हो जानी चाहिए। तो फ्रेंड वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए। जब तक वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक करिए। आप लोग लाइक नहीं करते हैं, लाइक करते तो ये लगता है वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही नहीं, तो ऐसा लग रहा है शायद आप लोग को वीडियो पसंद। साथ ही कमेंट करिए जो अच्छी वीडियो लग रही है कि नहीं लग रही है। तो देखिए फ्रेंड हम सेंटर के पास आ रहे हैं और सेंटर के पास जैसे आएंगे सेंटर को पकड़ के सेंटर में सेंटर मिला के जो है सिलाई कर देंगे। तो इससे क्या होगी, बेल्ट जो है मेरी बैठ जाएगी। तो देखिए फ्रेंड ये हो गई। तो यहाँ पे आ गए हैं हम और यहाँ पे देखिए ये सेंटर पे लगे और सेंटर पर यहाँ मशीन अंदर कर दिए और अंदर से फिर जो है इसको आगे बढ़ेंगे। तो जब भी सेंटर पाएंगे तो मशीन जैसे नीचे की है और फिर उसके बाद वो सिर्फ ध्यान ये दीजिएगा जहाँ पे आप निशान लीजिए या कट लीजिए वो कट में कट मिलनी चाहिए, तो तभी आपकी ब्लाउज अपने आप कभी-कभी होती है इधर उधर बेल्ट घसक जाती है, तो अगर इस tric से आप सिलाई करिएगा तो कभी नहीं घसेगी। साथ ही फ्रेंड जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर करिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, क्योंकि जब भी हम वीडियो डालें तो आप लोगों के पास वीडियो तुरंत पहुंच जाएगी। तो जब तक देख रहे हैं फ्रेंड लाइक ज़रूर करिए, वीडियो को लाइक करना ना भूले। तो देखिए फ्रेंड ये मेरी हो गई है सिलाई पूरी तरह। देखिए ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा जो है फ्रेंड उसको हम छटाई कर दी, जो बेल्ट बची दोनों तरफ से आ गई है, तो दोनों तरफ का जो है हम बराबर करके कटाई कटिंग कर दिए। तो ये मेरी बराबर हो गई और बेल्ट देखिए कितना खूबसूरत के साथ बैठी। तो अभी भी एक काम इसमें करनी है जिससे कि बेल्ट पूरी तरह से बैठ जाएगी। तो ये देखिए अब क्या पूरे उंगली से ये सेंटर में सेंटर में मिल गई और सिलाई भी हो गई। तो यहाँ देखिए एक चीज़ ज्वाइंट जो हुई है फ्रेंड, वो उस ज्वाइंट को जो है हमको नीचे की तरफ करनी है, ना कि ऊपर की तरफ, नीचे तरफ कर लेंगे और एकदम सिलाई के यानी बेल्ट पे सिलाई, ना कि ब्लाउज ऊपर वाली होती पार्ट पे नहीं, बेल्ट वाली पे सिलाई पर नीचे करते जाएंगे और सिलाई। तो ये सिलाई करनी बहुत, इससे दो फायदा होती है। एक फ़ायदा तो ये मजबूती पूरी तरह से मजबूत हो जाती है एकदम सिलाई कभी नहीं खुलती है। दूसरी क्या होती है फ्रेंड, जब ये पहनने पर जो है ब्लाउज एकदम फिटिंग के साथ कमर की तरफ नीचे अंदर की तरफ बॉडी से बैठ जाती है, तो ये ये सिलाई करनी बहुत ज़रूरी है कि तो ये सिलाई को बस एक ही चीज़ ध्यान रखिएगा, जहाँ पे जॉइंट है वहाँ पे जॉइंट पे जो है सिलाई एकदम पूरी अच्छी तरह से जॉइंट को जो है नीचे तरफ करते जाएंगे, फिर सेंटर पर आए तो मशीन अंदर करेंगे और फिर घुमाएंगे और फिर जॉइंट को एकदम नीचे की तरफ रखेंगे और सिलाई करते जाएंगे। तो इस तरह से बेल्ट देखिए कितना ही इजी तरीका से लग गई। तो इस चैनल पे जो भी चीज़ बताएंगे फ्रेंड वो इजी तरीका से ही बताएंगे, बस ये समझ नहीं आता है हमको क्या डालें क्या नहीं दे, क्या आप लोग सीखना चाहते हैं तो फ्रेंड कमेंट करके बताइए आप लोग क्या सीखना चाहिए हैं, क्या आप लोग को समझ में आ रही है, कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वो कमेंट करके बताइए, जहाँ पे प्रॉब्लम हो वो हम बताएंगे आपको। तो देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड कितनी खूबसूरत के साथ ये मेरी बेल्ट वाली ब्लाउज की सिलाई हो चुकी है। तो ये देखिए ध्यान से, ये पफ भी कितनी अच्छा से बन गई है, सेंटर बाय सेंटर भी लग गई है, चारों टक्स की भी सिलाई एकदम पूरी अच्छी तरीका से। तो ये मेरी सिलाई हो गई है। तो पिछले video में इसमें देखे थे एक इंच क्यों लिए थे, एक इंच देखिए फ्रेंड यहाँ बेल्ट में भी हुई, उससे ऊपर के पार्ट में भी सिलाई हुई, उसके बाद शोल्डर पे भी होगी। तो ये सारी जो है एक इंच जो लेते हैं वो मार देते। अभी हम दिखाते हैं ये में कितना बची। तो ये देखिए ऊपर का जॉइंट के लिए हम छोड़ के हाफ इंच अगर रखते हैं तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड ये कितना इंच बचता है। तो यहाँ देखिए पंद्रह और पंद्रह के नीचे हमको कितना, ये यहाँ से तो मेरी ब्लाउज रेडी होनी, देखिए कितना कम कपड़ा बचा। तो ये देखिए मेरी डेढ़ इंच बचा जैसे मेरी नापी हुई थी। तो ये देखिए, ये देखिए आप लोग के सामने में ये डेढ़ इंच में भी एक पॉइंट कम ही है। तो एक इंच हम कपड़ा लिए थे फ्रेंड, तो ये मेरी फोल्ड हो जाएगी और ऊपर में हाफ इंच लिए हैं वो दवा हो जाएगी। तो एकदम परफेक्ट तरीका ये पंद्रह इंच जो है लंबाई इस ब्लाउज की तैयार हो जाएगी। तो कभी-कभी होती है बेल्ट वाली ब्लाउज ऊपर चढ़ जाती है, घट जाती है, फिटिंग के साथ नहीं बैठती, तो ये सब प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। तो इसके लेने का तरीका भी देखिए फ्रेंड, ये एकदम जा कर के फिटिंग पंद्रह इंच पे बैठ गई। तो इस तरीका से अगर आप कटिंग और सिलाई करते हैं और ऊपर भी हाफ इंच हम छोड़ दिए हैं। तो अगर फ्रेंड इस तरह से कटिंग और सिलाई एक ट्राई करके देखिए, बनाइए, देखिए आपकी ब्लाउज कितना परफेक्ट तरीका से बनती है और बहुत ही इजी तरीका से आप एकदम फिटिंग के साथ ब्लाउज तैयार कर लीजिए। तो अब इसमें फ्रेंड सोल बाजू है और दूसरी पार्ट जो है वो ज्वाइंट करेंगे। तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा जो आप लोग पूरी वीडियो देखना चाहते हैं और एक एक चीज़ देखना चाहते हैं। ये पूरी पूरी वीडियो लंबी होती है तो हम पूरी वीडियो नहीं दिखा रहे हैं आप लोग को, एक एक जो भी समझा रहे हैं पूरी तरीका से समझा रहे हैं। तो देखिए सारा चीज़ इसमें कंप्लीट हो गई, टक्स भी लग गई, सेंटर बाय सेंटर भी मिल गई सारी चीज़। तो आज के लिए फ्रेंड इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। धन्यवाद।